2001 के Parliament attack के 22 साल बाद उसी दिन नए पार्लियामेंट में यह मंजर आज देखने को मिला। भगवान का लाख लाख शुक्र है कि कम से कम ये जो आप मंजर देख रहे हो, ये जो आप गैस देख रहे हो, ग्रीन एंड येलो जो आप गैस देख रहे हो, ये कोई केमिकल गैस, ये कोई केमिकल सब्सटेंस नहीं था, नहीं तो आज बहुत जाने जा सकती थी और एक और बहुत ही खूंखार अटैक हो सकता था पार्लियामेंट पे, क्योंकि ऐसा हो चुका है, ऐस, ऐसा लोग करने की कोशिश पहले भी कर चुके हैं। जैश ए मोहम्मद ने कोशिश की थी 2001 में, उसके बारे में बात करते हैं और आज क्यों बहुत ज्यादा और सीरियस मामला हो सकता था उसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन पहले यह समझ लेते हैं कि हुआ क्या, उसके बाद फिर हम लोग और रीजन एंड कॉजेज में जाएंगे। यह मंजर बना कैसे, क्योंकि जब पार्लियामेंट का जीरो आवर चल रहा था तो यह हुआ।
लोगों के लिए भी हैं। गिर गया? पकड़ो, पकड़ो, पकड़ो इसको। सभा की कार्यवाही दो बजे तक के लिए स्थगित की जाती है।
यहां आप देख पा रहे हो कि कैसे एक बंदा आगे आने की कोशिश कर रहा है और उसको फिर कैसे पार्लियामेंटेरियंस और वॉच गार्ड वगैरह, पार्लियामेंटेरियंस ने भी वैसे काफी उस बंदे को घेरने की कोशिश की और उसके बाद उसकी भी अच्छे से कुटाई हुई। चलिए कम से कम इससे ये एक डिबेट तो खत्म होता है कि पार्लियामेंट में भी चलो हिस्ट्री शीटर्स कुछ बाहुबली टाइप लोग होने चाहिए कि पार्लियामेंट में अगर कोई अटैक करेगा तो मंत्रीगण खुद ही हैंडल कर लेंगे। लेकिन आज का जो ये इंसिडेंट हुआ, अभी उसके बारे में आ रहा है, thank God कि ये किसने किया, क्यों किया और केमिकल वेपन नहीं था। लेकिन जिन लोगों ने न्यूज फॉलो किया हुआ है, हम लोग हमेशा 2008 याद करते हैं, लेकिन इंडिया का उससे भी ज्यादा खतरनाक अटैक फॉर्चुनेटली नहीं हुआ, लेकिन उससे ज्यादा खतरनाक प्लानिंग थी देन द ताज 26/11, जबकि हमारे पार्लियामेंट पर अटैक किया था जैश ए मोहम्मद के टेररिस्ट ने 2001 में 13 दिसंबर। और उस दिन, उस दिन सिर्फ एक दो छोटी गलतियां एंड ऑफ कोर्स जो वॉच एंड वार्ड स्टाफ है, जो हमारे पार्लियामेंट के सिक्योरिटी है, उसके वजह से एक बहुत बड़ा हादसा होने से बच गया था। जब ये एम्बेसडर, जिसमें पार्लियामेंट के पूरे स्टिकर्स वगैरह लगे थे, पार्लियामेंट परिसर के अंदर आ जाती है, completely laden with RDX, completely laden with terrorist, लेकिन because वो रास्ता ठीक से नहीं जानते थे पार्लियामेंट के अंदर, तो इन्होंने जाकर वाइस प्रेसिडेंट के कॉन्वॉय के अंदर गाड़ी ठोक दी, उसके बाद फायरिंग शुरू कर दी। लेकिन तब तक वॉच एंड वार्ड स्टाफ को मालूम चल गया कि पार्लियामेंट पर अटैक हुआ है, उन्होंने दरवाजे बंद कर दिए थे, पार्लियामेंट सेशन में नहीं था, लेकिन तब भी परिसर में 100 के आसपास एमपीज थे, तो बहुत बड़ा एक कांड हो सकता था। उस दिन हम बच गए। लेकिन लगता है कि इतना होने के बावजूद ये लेसन्स ऑफ सिक्योरिटी हमने शायद नहीं सीखी।
एक पर्सनल एपिसोड के बारे में भी आपसे बात करना चाहूंगा। बलराम एक लंबा ट्वीट थ्रेड पर वो लिखते हैं और वो समझाते हैं कि किस तरीके से पहले मेन एंट्रेंस पर आपकी स्कैनिंग होती है, आपकी आईडी देखी जाती है, आपके पॉकेट्स चेक होते हैं, मेटल डिटेक्टर से सारा कुछ चेक होता है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स, वॉलेट वगैरह सब कुछ लिया जाता है, आपको फिर वार्न किया जाता है पर्टिकुलरली कि भैया कुछ उल्टा सीधा मत कर देना। उसके बाद आपकी फिजिकल फ्रिस्किंग होती है और आपको एक पेन तक ले अंदर आप नहीं ले जा सकते हो। तो उनका कहना है कि मैं मान ही नहीं सकता हूं, I refuse to believe that some random can show up between house proceedings. और इनका ये जो एक्सपीरियंस था पार्लियामेंट में जाना, जब सेशन में पार्लियामेंट था भी नहीं। इस बात से मैं सहमत इसलिए हूं क्योंकि बहुत पहले एक बार मेरे साथ भी कांड हो गया था, जब पार्लियामेंट के सिक्योरिटी ने मेरे खिलाफ पूरी एक कार्रवाई शुरू की थी, मेरे ऊपर एक पूरी फाइल खोली गई थी, क्योंकि जब आप young and not so innocent होते हो तो फिर आप भी नंबर वन आने की कोशिश करते हो, आप भी न्यूज भेजने की कोशिश करते हो। तो मेरे साथ मेरा मोबाइल फोन पार्लियामेंट में जो जर्नलिस्ट गैलरी था मैं अंदर ले गया था, जो कि एकदम मना था, और आनंद फानंद में लेट हो रहा था, न्यूज ब्रेक करना था, तो वो मेरे साथ मैं फोन अंदर ले गया। उसको फिर पकड़ा जब गया, ये बात जब सामने आई तो बाकायदा पूरा फाइल खुला, प्रोसीडिंग्स हुई, पता लगाने की कोशिश की गई कि ऐसा क्यों हुआ था, गलती से हुआ था, जानबूझ के हुआ था। उसके बाद सीनियर एडिटर्स ने जब इंटरवीन किया तो कुछ महीनों बाद जाकर वो फाइल बंद हुई, एक मोबाइल फोन को लेकर, और वो भी एक जर्नलिस्ट है, एक्रेडिटेड है, एटसेट्रा एटसेट्रा। और यहां स्मोक बॉम्ब आप अंदर ले जा पा रहे हो, पार्लियामेंट के अंदर आप स्मोक इंस्ट्रूमेंट डेटोनेट कर रहे हो, लेकिन उसके बारे में किसी को पता नहीं ये कैसे हो सकता है। Parliament security पर तो एक बहुत बड़ा सवाल हो गया है, पॉलिटिक्स की बात यहां नहीं हो रही है। न्यूज 24 ने एक स्क्रीनशॉट जारी करके दिखाया है कि किस तरीके से अगर आप टोटल सैंक्शन स्ट्रेंथ की बात करो, एक्चुअल स्ट्रेंथ की बात करो और डेफिशिएंसी की बात करो, तो कैसे पार्लियामेंट की आज की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट कम थी, जबकि आज का दिन तो और भी ज्यादा खास होता है क्योंकि it's an anniversary of one of the worst planned terror attacks. तो आज के दिन अगर ये सिचुएशन है तो कहीं ना कहीं तो Parliament security को सीरियसली नहीं लिया गया है, इस पर तो कोई बात नहीं। दूसरी बात, ये भाई साहब, ये pannu टाइप आदमी तो हर दूसरे दिन कुछ ना कुछ फोड़ने के लिए लगे रहते हैं। पहले बोला था कि एयर इंडिया फ्लाइट को उड़ाएंगे 19 नवंबर को, फिर बोला कि हम पार्लियामेंट को उड़ा देंगे आ, क्योंकि उनके अगेंस्ट प्लॉट हुआ था। खैर वो तो अपने आप में एक स्टोरी है कि इनके अगेंस्ट जो प्लॉट हुआ था, लेकिन ये भाई साहब जो धमकी दे रहे हैं, चलिए मान लेते हैं कॉमेडी शो है, लेकिन कोई आपको धमकी दे रहा है, अगर सरकार खालिस्तानी मूवमेंट के अगेंस्ट इतना सीरियस है तो आपने क्या एकदम ही इस वार्निंग को दरकिनार कर दिया और बोला कि नहीं हम तो सिक्योरिटी और भी कम कर देंगे, लोगों को स्मोक बॉम्ब अंदर ले आने देंगे? अब आइडेंटिटी पर आते हैं कि क्या ये खालिस्तानी थे, ये पाकिस्तानी थे, और इस खबर को देखकर सुनकर बहुत सारे जो मीडिया चैनल हैं वो शायद इस खबर को उतना डाउन प्ले कर दे, आज उतना अप प्ले ना करें, नहीं तो ये शायद साल की one of the biggest news stories होती, लेकिन ये न्यूज नैरेटिव में फिट नहीं आती है क्योंकि जो लोग आइडेंटिफाई हुए हैं पहले चार और अब बोला जा रहा है कि दो और भी हो सकते हैं, there could be total six, दो पार्लियामेंट के अंदर और दो पार्लियामेंट परिसर में, माने outside the well of the house, दो जो अंदर घुस गए थे। The two men who triggered massive security breach in Lok Sabha have been identified as Sagar, Sagar Sharma. तो एक तो आप नाम देख लीजिए, Sagar Sharma who hails from Lucknow and is the son of Shankar Lal Sharma. दूसरे हैं 35 year old D Manoranjan, son of D Devraj. अब ये दोनों भाई साहब जो अंदर थे और जो जो बाहर पकड़े गए, Neelam Devi 42 year old woman and Amol, तो ये चार हैं। तो ये न्यूज चैनल्स को ये खबर उतनी पसंद नहीं आई क्योंकि उनका नैरेटिव ज्यादा फिट नहीं हो रहा है, लेकिन इस पर भी पॉलिटिक्स खेलने की कोशिश हो रही है कि कैसे ये फार्मर प्रोटेस्ट में इन्वॉल्व थी, इज इक्वल टू ऑब्वियसली कि कांग्रेस ने जरूर भेजा होगा। लेकिन ये मंजर कुछ दिखने को मिला आज पार्लियामेंट के बाहर, जो मैंने अंदर आपको दिखाए पिक्चर्स, और ये मंजर आपको पार्लियामेंट के बाहर दिखने को मिला। ये मंजर देखकर किसी को भी, किसी को भी बहुत चिंतित होने की जरूरत है, क्योंकि अगर ये चीजें आप पार्लियामेंट के बाहर कर रहे हो, जहां जिस देश में बाय द वे जहां जेएनयू में आप 100 मीटर के आसपास प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हो, जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट नहीं कर सकते हो, आदमी अगर यहां आके प्रोटेस्ट करेगा तो सबसे पहले तो जानता है कि भैया गई, उसकी फ्रीडम तो गई, उसके ऊपर तो जो केस लगेगा, पहाड़ लगेगा, वो तो खत्म। तो ऐसा किया क्यों? और यहां आता है सबसे बड़ा सवाल जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, पहले सुन लीजिए इसको।
बंद करो, तानाशाही नहीं चलेगी। महिलाओं पे अत्याचार नहीं चलेगा। भारत
भारत माता की जय, अत्याचार नहीं चलेगा, तानाशाही नहीं चलेगी। तो खालिस्तानी अगर टेररिस्ट होते तो मेरे ख्याल से नारे कुछ और लगते, इस्लामिस्ट टेररिस्ट होते तो नारे कुछ और लगते। और यहां पॉइंट सवाल ये उठता है कि हमें किस चीज पर ज्यादा चिंतित होने की जरूरत है। अगर कोई टेररिस्ट होता, हमारे संसद पर अटैक करने की कोशिश करता, समझ में आती बात, लेकिन ये कौन है? इनका कोई पॉलिटिकल एजेंडा है या आम इंसान है? ये कह रहे हैं कि ये आम है।
है, मेरा नाम नीलम है और हर बंदा हमारी जो हम जो आम जनता है, ये ये सिर्फ हमारी जो हमारी भारत सरकार है, जो हम पे ये अत्याचार हो रहे हैं, हम अपनी हकों की जो बात करते हैं, लाठी चार्ज करके हमको अंदर जा, डाला जाता है, टॉर्चर किया जाता है, तो हमारे पास कोई माध्यम नहीं था अपनी।
आपका? तो ये ये जो पटाखे फोड़े आप लोगों ने, नारेबाजी की, क्या नाराजगी आपकी? हम्म। कोई डायरेक्ट वजह है, कोई वजह है, किसी संगठन से है आप?
नहीं नहीं, हम किसी संगठन से नहीं।
नहीं है, आम जनता है, स्टूडेंट है हम, क्योंकि हम बेरोजगार हैं। हमारे माता पिता इतना काम करते हैं, मजदूर, किसान, छोटे व्यापारी, दुकानदार, लेकिन किसी की बात नहीं सुनी जाती। ये हर जगह हमारी आवाज को दबाने की कोशिश करते हैं। ये तानाशाही नहीं चलेगी, तानाशाही बंद करो।
प्रॉब्लम यह है कि अगर कोई आतंकवादी संगठन से कोई मिला होता तो उस पर ज्यादा लॉजिक बनती बात की, लेकिन अगर कोई रैंडम इंसान, आप मान लीजिए पागल है, लेकिन पागल है माने चार पागल हैं, जो चार पागल हैं आते हैं संसद के अंदर, संसद के बाहर इतना बड़ा बखेड़ा खड़ा करते हैं और वो जानते हैं कि भैया उनकी जिंदगी तो गई, अब तो चक्की पीसिंग ही रहेगा। तो आतंकवादी हैं, पॉलिटिकल किसी तरीके से आए हैं, किसी ने भेजा है, या फिर सिटीजन्स हैं जो फेडअप हो चुके हैं सिस्टम से, आवाज नहीं उठा पा रहे हैं और ये कांड कर रहे हैं, वो ज्यादा चिंताजनक विषय है, वो ज्यादा चिंता का विषय है। और ऑब्वियसली इसको लेकर जो पॉलिटिक्स खेली जा सकती थी उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम यह हो गया कि फॉर एग्जांपल ये जो सागर शर्मा है, प्रताप सिम्हा, ये बीजेपी के एमपी हैं, उन्होंने इनका जो एंट्री पास है वो अप्रूव किया था, क्योंकि आपको अप्रूवल चाहिए होता है कि भैया आप कहां से आ रहे हो, किसी पब्लिकेशन से आ रहे हो या किसी एमपी ने आपके लिए वाउच किया है, तो वो भी बीजेपी के हैं, गलती उनकी भी नहीं हो सकती है, चलो ठीक है कंस्टिट्यूएंसी से आए हैं तो उस पर पॉलिटिक्स खेलने की जरूरत नहीं है, लेकिन पॉलिटिक्स जरूर खेला जा रहा है। बीजेपी ये कहने की कोशिश कर रही है, बीजेपी की IT cell अब ये कहने की कोशिश कर रही है कि ये जो नीलम देवी थी ये फार्मर प्रोटेस्ट में मिली हुई थी, फार्मर प्रोटेस्ट में मिली थी तो उसका दो ही मतलब हो सकता है, या तो वो खालिस्तानी थी या फिर वो कांग्रेस ने भेजा था, तो इसके ऊपर पॉलिटिक्स तो बहुत खेला जाएगा। लेकिन the fact of the matter is कि एक बहुत बड़ा Security Breach हुआ है, बड़े बड़े, इतने बड़े आप स्मोक बॉम्ब ले जाए हो, अब वो बोला जा रहा है कि जूते के अंदर से, the fact is that आप, आपने Security Breach किया, आप एक केमिकल वेपन भी अंदर ले जा सकते थे। और सवाल यह है कि इसका एग्जाम्पल देखकर already by the way Lok Sabha में एंट्री फॉर विजिटर्स को अब बैन कर दिया गया है। अगर आपको यह नहीं मालूम है तो lok sabha में जर्नलिस्ट की एंट्री को लेकर भी बहुत बड़ा बखेड़ा है। सरकार ओवर the years धीरे धीरे जर्नलिस्ट की एंट्री को भी रोकने की कोशिश कर रही है। तो क्या इस इंसिडेंट को एक रेड फ्लैग बनाकर एक ऐसा इंसिडेंट बना दिया जाएगा कि देखिए अब तो हमें पार्लियामेंट्री सिक्योरिटी देखना होगा, तो हम ना विजिटर्स को अलाउ करेंगे, temple of democracy, mother of democracy के टेंपल ऑफ डेमोक्रेसी में हम ना विजिटर्स अलाउ करेंगे और ना ही हम पत्रकारों को अलाउ करेंगे, और संसद में ही जो चाहे हम अपना काम करते रहेंगे, कैमरास तो हम ही कंट्रोल करते हैं, कहीं ये मंजर ना बन जाए। तो ये तो एक स्ट्रेस का पॉइंट है। दूसरा कि अगर पार्लियामेंट, देखिए अगर किसी ने भी भेजा हो ना भेजा हो वो दूसरी बात है, the fact is कि पार्लियामेंट्री सिक्योरिटी इतनी बड़ी तरीके से ब्रीच कैसे की गई, इसके ऊपर सवाल जरूर खड़ा होता है और उसको एड्रेस किया जाएगा या नहीं किया जाएगा ये बहुत एक इंपॉर्टेंट सवाल है। प्रॉब्लम यह है कि मीडिया की जो नैरेटिव है उसके अकॉर्डिंग ना सरनेम बैठता है, उसके अकॉर्डिंग ना अप्रूवल पास बनता है, उसके अकॉर्डिंग अभी कनेक्शंस बनाने की कोशिश हो रही है। अगर वो कनेक्शंस ना बने तो क्या मीडिया स्टोरी को साइडलाइन कर देगी? और जब मीडिया की बात उठी है तो यह भी देख लीजिए कि जब संसद में इतनी बड़ी Security Breach हुई तब एक स्मोक बॉम्ब एक जर्नलिस्ट को मिल जाता है जो बाहर, जिसको डेटोनेट किया था नीलम और उसके साथी ने, और फिर देखिए क्या मंजर बनता है पीपली लाइव का।
अब टीआरपी भी जरूरी है, सबको स्मोक बॉम्ब चाहिए।
मैं समझ सकता हूँ मेरे तमाम जो मीडिया के साथी बंधु हैं उनकी भी कोशिश है।
मैं आपको बता दूं कि ये मैं आपको एक क्लीन फीड दिखा रहा हूं जो कि वहां के एक बंदे ने शूट किया था मोबाइल फोन पर, लेकिन ये पूरा मंजर मीडिया पर प्ले आउट हुआ है, लाइव ये प्ले आउट हुआ है। और मैं पीपली लाइव इसलिए कह रहा हूं कि देखिए कोई जल्दी, कोई तेज, कोई धीरे, लेकिन देखिए अल्टीमेटली सबसे तेज ने ही बाजी मार ली।
और इसलिए ये सबसे बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है क्योंकि बतौर पत्रकार जब हम जाते हैं प्रेस गैलरी में, जब हम प्रेस कर रुक जाइए तो पल्लवी जी प्लीज, पल्लवी जी प्लीज, सदन के सदन, सदन के भीतर जिस वक्त हम लोग जाते हैं, आइए आइए देखिए के कैमरे पर इस वक्त लगातार हम आपको कोई स्मोक बम दिखाने की कोशिश कर रहे थे।
जिस दिन इतना बड़ा एक Security Breach हुआ उस दिन हमारी मीडिया और वरिष्ठ पत्रकार ये काम कर रहे थे कि आपस में कुत्ता बिल्ली चल रहा था, छीना छपटी चल रहा था, और एक स्मोक बॉम्ब के पीछे, of course tampering of evidence तो वो दूसरी बात है, वो बाद में फिर फोरेंसिक लैब वाले भी आते हैं, लेकिन टेम्परिंग ऑफ एविडेंस तो बहुत पुरानी चीज है, लेकिन इस तरीके का बर्ताव चलता है, ये है मीडिया की असलियत। अगर मैं इसको पीपली लाइव बोल रहा हूं, अगर आपने पीपली लाइव नहीं देखा है तो ये है आज की मीडिया की हकीकत। आइए देख लेते हैं कि 10 साल पहले पीपली लाइव ने क्या बोला था।
अगर आप गौर से देखें तो यहाँ आपको नत्था के पैरों के निशान देखने को मिल जाएँगे, वहाँ यहाँ पलायन कहें या गुमशुदगी, मगर इतना तो तय है कि नत्था जी ने अपना अंतिम आसन यही जमाया था और उस आसन से निकला हुआ फल यही मल, या अगर आम बोलचाल की जबान में कहें तो पैखाना आपको यहाँ साफ तौर पर देखने को मिल सकता है। आप इसे देखकर नाक भौं ना सिकोड़े कि आदमी जब तक जिंदा है तब तक उसका मल मूत्र तो प्रवाहित होगा ही। मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि किसी व्यक्ति के शरीर से निकला हुआ मल उसकी मानसिक स्थिति दर्शाता है, या यूँ कह लें कि पैखाने के रंग को देखकर मानसिक दशा का अंदाजा लगाया जा सकता है। मगर यहाँ हम रंगों का मिश्रण देख रहे हैं, इसलिए किसी भी नतीजे पर पहुँचने से पहले हम चाहेंगे मनोवैज्ञानिकों की राय लेना, क्योंकि नत्था जी हरगिज हरगिज एक आम आदमी ना थे। भारत लाइव के लिए मैं कुमार दीपक, पीपली।
तो ये था 10 साल पहले मीडिया पर सटायर, और आज आपने देखा कि किस तरीके से मीडिया उसी सटायर को एक्चुअली लिव कर रहा है। मीडिया एक तरफ अपना टीआरपी गेम खेल रही थी, अंदर पॉलिटिशियंस फिलहाल अभी तो तू तू मैं मैं में लगे हुए हैं, एक दूसरे को ब्लेम करने की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस सवाल पूछ रही है, बोल रही है कि गृह मंत्री को इस पर एक बयान देना चाहिए कि इतना बड़ा Security Breach क्यों हुआ। दूसरी तरफ जो IT सेल है वो लगी पड़ी हुई है कि प्रूव करने के लिए देखिए इनका लिंक कहीं ना कहीं तो कांग्रेस के साथ है और फार्मर प्रोटेस्ट के साथ है। But at the end of the day हमारे नए पार्लियामेंट में यह मंजर दिखने को मिला। ये मंजर कोई नहीं देखना चाहता है। इतनी बड़ी Security Breach कैसे हुई, इसका जवाब चाहिए। एंड मोर इंपॉर्टेंटली, अगर ये टेररिस्ट्स नहीं है तो और चिंताजनक विषय है कि कल कोई भी पागल, कोई भी जो फ्रस्ट्रेटेड आदमी है जिसको प्रोटेस्ट करने का अवसर नहीं मिल रहा है, अपनी आवाज उठाने का अवसर नहीं मिल रहा है, क्या वो इस पागलपंती पर उतर आएगा? क्या हो अगर ये गैस एक केमिकल गैस होता, एक पॉइजनस गैस होता? इसके बारे में सरकार को भी थोड़ा सोचना चाहिए।